प्रिय छात्रों, मैं doctor Sucheta Verma, assistant professor political science, S P C government college Bhim. आज हम बीए पार्ट फर्स्ट के पेपर फर्स्ट के टॉपिक बहुलवाद, प्लूरलिज्म का अध्ययन करेंगे। यह निर्विवाद सत्य है कि परिवर्तन की प्रक्रिया के क्रम में प्रत्येक वाद के बाद प्रतिवाद का जन्म होता है। बहुलवाद भी ऑस्टिन के विरुद्ध एक प्रतिक्रिया है, जिसमें ऑस्टिन के अविभाज्य प्रभुसत्ता की धारणा के विपरीत इस मान्यता का प्रतिपादन किया गया कि संप्रभुता विभाजनीय है और संप्रभुता को विभाजित करके राज्य के अस्तित्व को बनाया जा सकता है। राज्य की सर्वोच्चता पर आक्षेप करते हुए बहुलवादियों ने कहा है कि मानव अपने सामाजिक विकास के लिए अनेक प्रकार के धार्मिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, व्यावसायिक संगठन, समुदाय या संस्थाएं बनाता है। इनमें से कोई भी संगठन दूसरे संगठन की अपेक्षा श्रेष्ठ नहीं है। सभी व्यक्तियों के विकास के लिए समाज महत्व रखने वाले इन संगठनों को बराबरी का दर्जा देता है। इसलिए राज्य को इन संगठनों में सर्वोच्च का दर्जा आवश्यक नहीं है। राज्य भी अन्य समुदायों की भांति एक समुदाय है जो मानव की राजनीतिक आकांक्षाओं की पूर्ति में सहयोग करता है। बहुलवाद हीगलवाद के विरुद्ध भी एक प्रतिक्रिया है, जिसमें राज्य को पृथ्वी पर ईश्वर का अवतरण बताकर व्यक्ति को राज्य में ही समाहित कर लिया गया है। प्रतिज्ञा स्वरूप इस विचारधारा के अंतर्गत इस मत का समर्थन किया गया है कि साध्य रूपी व्यक्ति और उसका हित सर्वोपरि है, जिसकी पूर्ति में राज्य सहायक होता है। उपर्युक्त विवेचना से स्पष्ट होता है कि बहुलवाद संप्रभुता के कानूनी दृष्टिकोण तथा द्वितीय हीगल के राज्य संबंधी निरपेक्ष सिद्धांत के विरुद्ध एक आंदोलन है, जिसमें राज्य की अपेक्षा राज्य राज्य की सर्वोच्चता व निरंकुशता पर प्रहार किया गया है और विकेंद्रीकरण की नीति का समर्थन करते हुए राज्य की संप्रभुता को सीमित करने पर भी बल दिया गया है। संप्रभुता की एकलवादी स्वरूप का आक्षेप करते हुए लिंडसे ने कहा है, ये बात स्पष्ट है कि प्रभुता संपन्न राज्य का सिद्धांत खंडित हो चुका है। लास्की के अनुसार यह बात असंभव है कि राजनीतिक दर्शन के क्षेत्र में संप्रभुता के कानूनी सिद्धांत को वैध सिद्ध किया जा सके। अब हम देखते हैं बहुलवादी विचारक कौन-कौन है। इस सिद्धांत के प्रवर्तक और विचार प्रसंग में ब्रिटिश विचारकों की भूमिका सर्वोपरि रही है। लास्की, लिंडसे, अर्नेस्ट कोल का नाम उल्लेखनीय है। फ्रांस में इस विचारधारा का विकास ड्यूबी और दुर्खाइम ने किया। अमेरिका में मैकाइवर वो मिस फॉलेट की इसमें भूमिका प्रमुख रही है। एक राजनीतिक राजनीतिक विचारक हैं क्रैब। उन्होंने संप्रभुता की एकलवादी धारणा के लिए यह कह दिया था कि संप्रभुता के सिद्धांत को राजनीति शास्त्र से ही हटा दिया जाना चाहिए। अब हम संप्रभुता के बहुल मतलब एकलवादी सिद्धांत के विरोध में जो उत्पन्न है बहुलवाद, इसका अर्थ और परिभाषा देखते हैं। संप्रभुता के अद्वैतवादी सिद्धांत द्वारा राज्य को क्या बताया गया था? सर्वोच्च, निरंकुश, असीमित, अमर्यादित सत्ता और शक्ति के रूप में स्वीकार किया था। इसके विपरीत जो विचारधारा सर्वोच्च, निरंकुश, सर्वो सत्ताधारी राज्य के स्थान पर राज्य के समाज की संप्रभुता रखने वाले अनेक समुदायों के अस्तित्व को स्वीकार करती है, उसे बहुलवाद कहते हैं। मतलब बहुलवाद का तात्पर्य यह है कि जिस प्रकार, क्योंकि व्यक्ति का केवल एक पक्ष केवल राजनीतिक पक्ष नहीं होता, व्यक्ति को सामाजिक, आर्थिक, धार्मिक, राजनीतिक, इन सभी भौगोलिक, इन सभी तत्वों से मनुष्य प्रभावित होता है। तो इसीलिए जब ये तत्वों का भी उसके जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जाती है तो हम राज्य को भी अन्य समुदायों की तरह एक सामान्य समुदाय माने। गैडल के अनुसार बहुलवादी इस मान्यता का समर्थन नहीं करते कि राज्य एक सर्वोच्च समुदाय है, बल्कि अन्य समुदायों को भी उसी आधार पर आवश्यक और प्राकृतिक मानते हैं। उपयुक्त परिभाषाओं में गैटल की परिभाषा सबसे अधिक सारगर्भित है, जिसमें उन्होंने कहा है, मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति से संबंधित समुदाय राज्य से पृथक और स्वतंत्र होते हैं, क्योंकि राज्य उनका निर्माता नहीं होता। राज्य की तरह वह भी अपने अपने क्षेत्र में सर्वोपरि होते हैं। राज्य अपनी शक्ति के कारण सर्वोपरि नहीं होता, बल्कि अन्य समुदायों के ही समकक्ष होता है। संप्रभुता केवल राज्य की ही धरोहर नहीं है, बल्कि सभी समुदायों द्वारा उसका उपयोग किया जाता है, अर्थात राज्य अविभाजित सर्वोच्च असीमित शक्ति संपन्न नहीं है। अब राज्य की प्रभुसत्ता पर जो बहुलवादी मान्यताएँ हैं वो क्या हैं, उनको हम देख लेते हैं। बहुलवादी विचारक ऑस्टिन द्वारा प्रतिपादित संप्रभुता के एकलवादी सिद्धांत की खंडन करते हुए अपने पक्ष के समर्थन में जिन मान्यताओं का प्रतिपादन करते हैं वो इस प्रकार है। पहली है समाज की स्थिति और रचना के आधार पर। संप्रभुता की एकलवादी धारणा की आलोचना करते हुए लास्की कहते हैं कि समाज का संगठन एकात्मक न होकर संघात्मक है। इसमें सर्वोपरि सत्ता रखने वाली राज्य एकमात्र संस्था नहीं है। जिस प्रकार एक संघ का निर्माण विभिन्न राज्यों से मिलकर होता है, उसी प्रकार समाज की संरचना मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए निर्मित और विकसित की गई है और इसमें पारिवारिक, राजनीतिक, धार्मिक, आर्थिक, व्यावसायिक संगठन मिलकर इसकी पूर्ति करते हैं और ये सभी अपने अपने क्षेत्र में सर्वोपरि होते हैं। जिस तरह व्यक्ति के प्रति निष्ठा रखते हुए उसके आदेशों की अनुपालना करते हैं, उसी तरह व्यक्ति भी इन समुदायों के प्रति निष्ठा रखते हुए इसके आदेशों की अनुपालना करता है। दूसरा है ऐतिहासिक दृष्टिकोण के आधार पर। बहुलवादियों ने ऐतिहासिक आधार पर संप्रभुता के सिद्धांत पर आक्षेप करते हुए कहा है कि इतिहास में ऑस्टिन के पूर्ण प्रभुता संपन्न राज्य की सत्ता का कहीं भी उल्लेख नहीं मिलता। प्राचीन यूनानी विचारक अरस्तु ने यद्यपि सामाजिक संगठनों में राज्य को सर्वोच्च माना है, लेकिन उसने राज्य की सर्वोच्चता की जगह विधि की सर्वोच्चता का भी समर्थन किया है। मध्य युग में राज्य चर्च की शक्तियों के द्वारा नियंत्रित होता था। प्राचीन भारत में कौटिल्य के अनुसार राजा धर्म के अधीन होता था। वास्तविकता यह है कि प्रभुसत्ता की धारणा राजाओं के दैवी अधिकारों के सिद्धांत की देन है और जिसका अस्तित्व दैवी सिद्धांत के पतन के साथ ही हो गया है, समाप्त। तीसरा है व्यक्ति के विकास में बाधक। मिल की स्वतंत्रता की अवधारणा से प्रभावित होकर लास्की ने संप्रभुता के सिद्धांत की आलोचना करते हुए कहा है कि संप्रभुता की अवधारणा व्यक्ति के विकास में बाधक है क्योंकि वह स्वतंत्रता को सीमित कर देती है। वास्तविकता यह है कि व्यक्ति साध्य और राज्य साधन है, इसलिए राज्य का उद्देश्य व्यक्ति को अपने सर्वांगीण विकास के साथ साथ आध्यात्मिक, भौतिक और नैतिक विकास के लिए सभी आवश्यक सुविधाएँ प्रदान करना है। चौथा है औचित्य के आधार पर। बहुलवादियों के अनुसार समाज की संरचना में योगदान देने वाले अन्य समुदायों पर राज्य की सर्वोपरिता को स्वीकार करना किसी भी दृष्टि से व्यवहारिक नहीं है, क्योंकि न तो इन समुदायों की उत्तरी राज्य से हुई है उत्पत्ति। देखो ये ये जो जितने भी समुदाय हैं ये राज्य से उत्पन्न नहीं हुए, ना ही राज्य इन समुदायों में श्रेष्ठ होता है। परिवार, धार्मिक समुदाय, जाति बिरादरी ऐसे समुदाय हैं जो राज्य से पहले ही अस्तित्व में थे, इसलिए इनकी उत्पत्ति और विकास में राज्य का कोई विशेष योगदान नहीं है। इस प्रकार कार्यों की दृष्टि से भी विभिन्न समुदाय कम महत्वपूर्ण नहीं है। यदि राज्य शांति व व्यवस्था बनाए रखता है, बाहरी आक्रमणों से सुरक्षा प्रदान करता है, तो परिवार बच्चों का लालन पालन करने, उनमें संस्कारों को विकसित करने, आध्यात्मिक समुदाय उनमें शाश्वत कल्याण के मार्ग को प्रशस्त करता है, व्यावसायिक और औद्योगिक संगठन उनके आर्थिक हितों को सुरक्षा प्रदान करते हैं। अब हम देखते हैं लोकतंत्र के आधार पर। बहुलवादियों के अनुसार संप्रभुता की धारणा लोकतंत्र के प्रतिकूल है, इसलिए वास्तविक लोकतंत्र की स्थापना संप्रभुता संपन्न राज्य में संभव नहीं है, क्योंकि एकल संप्रभुत्व संपन्न राज्य में जनता जनप्रतिनिधियों के माध्यम से शासन कार्य में भाग लेती है, प्रत्यक्ष रूप से नहीं।
इसलिए शासन कार्य में जनता की अपेक्षा जनप्रतिनिधि और नौकरशाहों की भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है, जिनके आदेश की अनुपालना करना व्यक्ति का दायित्व रह जाता है। यह स्थिति व्यक्ति के विकास के साथ साथ प्रजातंत्र के विकास में भी बाधक है। वास्तविक लोकतंत्र की स्थापना बहुलवादी व्यवस्था में ही संभव है, क्योंकि इस व्यवस्था के अंतर्गत विभिन्न समुदायों का अस्तित्व होने के कारण इनके माध्यम से ऐसे कानूनों का निर्माण संभव होगा जो न केवल जनता की वास्तविक इच्छाओं का प्रतिनिधित्व करेंगे, बल्कि जन आकांक्षाओं की पूर्ति भी संभव होगी। इससे व्यक्ति का विकास भी होगा और शासन कार्यों में इसकी सक्रियता भी बढ़ेगी। कानून के आधार पर संप्रभुता के वैधानिक दृष्टिकोण की आलोचना करते हुए बहुलवादी कहते हैं कि राज्य का, राज्य कानून का स्रोत नहीं है। हेनरी मैन, ड्यूगवी और क्रैब ने कानून के स्वरूप की गंभीर विवेचना करते हुए कहा है कि कानून संबंधी ऑस्टिन की धारणा निराधार है। हेनरी मैन के अनुसार प्राचीन काल के समाजों में प्रथाओं, परंपराओं के आधार पर मानव व्यवहार को नियोजित करके व्यवस्था को गतिशील बनाया जाता था। इसलिए उस समाज में राजा का नहीं बल्कि प्रथाओं व परंपराओं का शासन था, जिसकी अवहेलना स्वयं राजा भी नहीं कर सकता था। ड्यूगवी के अनुसार कानून सामाजिक जीवन का परिणाम है। हम कानून का पालन दंड के भय से नहीं बल्कि सामाजिक हित में सामाजिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए करते हैं। इसलिए कानून वे नियम हैं जिनके आधार पर सामाजिक सुदृढ़ता बनी रहती है। कानून का स्रोत सामाजिक सुदृढ़ता को उत्पन्न करने वाले जनता के विश्वास, वृद्धि और सामाजिक जीवन की आवश्यकताओं में है, राज्य के आदेश में नहीं। अंतर्राष्ट्रीयता के आधार पर लास्की ने प्रभुत्व संपन्न राज्यों की धारणा को अंतर्राष्ट्रीय शांति और मानव जाति के कल्याण के लिए संकट माना है, क्योंकि इस अवधारणा के द्वारा विश्व को कुछ थोड़े से राष्ट्रीय राज्यों में विकसित कर दिया है। इनमें से प्रत्येक राज्य अंतर्राष्ट्रीय विवादों व दूसरों के साथ व्यवहार करने में अपने को स्वतंत्र समझता है। परिणाम स्वरूप अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्रों में अराजकता और संघर्ष की स्थिति उत्पन्न हो गई है। प्रथम व द्वितीय महायुद्ध और राष्ट्रसंघ की असफलता इसके ज्वलंत उदाहरण है। इसीलिए मानव जाति के कल्याण के लिए संप्रभुता के विचार को समाप्त करना श्रेयस्कर होगा।